Hello friends, welcome to my channel novel explain. तो इस वीडियो में मैं Replacement Contract manga का जो नेक्स्ट पार्ट है वो एक्सप्लेन करूँगी। जैसे कि हमने लास्ट जो चैप्टर है उसमें देखा था, जो हमारा पई शुशु होता है और शू वो सभी लोग ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं और जो गुहान है ना वो पेशुशु से बोलता है कि जो वो ये मेरा ब्रेकफास्ट है वो आज बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ये बिल्कुल अलग लग रहा है। तो शूजिचन कुछ बोलने ही वाला होता है, तभी पेशुशु से बोलता है कि ब्रदर हान, बाकी सबका जो नाश्ता है वो शूजिचन ने बनाया था, जो सिर्फ आपका नाश्ता है वो मैंने बनाया था, क्या आपको अच्छा नहीं लगा? और फिर वो उसे देखने लगता है। तभी गुहान को पता नहीं होता है कि वो क्या कहे। तभी वहाँ पर साथ जो बैठे हुए लड़के होते हैं ना वो सभी बोलने लगते हैं कि अच्छा तो ऐसी बात है, तो जो गुहान का जो नाश्ता है वो शुशु ने स्पेशली प्रिपेयर किया है अपने अपने हाथों से और जो ज़रूर बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होगा। तभी जो किंग किंग है वो उससे बोलता है कि ब्रदर आप सच में बहुत ही ज़्यादा लकी हो। और तभी जो मिंगचन है वो उससे बोलता है कि हाँ शुशु बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, उसका बनाया हुआ जो ब्रेकफास्ट है वो बिल्कुल प्रोफेशनल शेफ़ की तरह लग रहा है। तभी उसकी बात सुन के जो शूजिचन है ना वो जो पानी पी रहा होता है उसके मुँह से बाहर आ जाता है। तभी गुहान उसे गुस्से से घूरने लगता है और फिर वो उससे पूछता है कि इसमें फ़नी क्या है। तभी शूजिचन उससे बोलता है कि कुछ नहीं। तभी वो मतलब अपना चेहरा साइड में करता है और सभी को लगता है जैसे वो रो रहा हो, लेकिन रियलिटी में वो बहुत ही ज़्यादा हंस रहा है, अपनी हँसी कंट्रोल नहीं कर पाता है क्योंकि सभी लोग शुशु को जैसा समझ रहे होते हैं वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। तभी हम देखते हैं जो नेक्स्ट सीन में जहाँ लड़का होता है ना मिंगचन, वो फिर से बोलने लगता है, शूजिचन की बुराई करने लगता है कि कुछ लोग कितने ज़्यादा मोटी चमड़ी के होते हैं। जब मेन करेक्टर यहाँ पर वापस आ गया तभी वो गो फैमिली में ऐसे ही लटके हुए हैं, उन्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती है। उन्हें पता होना चाहिए कि अगली डकलिंग कभी भी एक ब्यूटीफुल स्वान में चेंज नहीं हो सकती है। तभी उसकी बातें सुन के जो पेश है उसे बहुत ही गुस्सा आता है और वो उसे देखने लगता है, घूरने लगता है। तभी वो अपना चम्मच नीचे रख देता है। तभी गुहाना ना वो उससे बोलता है कि अभी तुम बातें बंद करना बंद करो और खाना शुरू करो। तभी वो खाने लगते हैं। तभी जो मतलब शिव जी जैसे अपना नाश्ता खाने लगते हैं ना वो सोचता है कि आज का जो मीडियम है ना वो काफ़ी ज़्यादा रेयर है इस टी का, और यहाँ पर जो भी चीज़ें यूज़ की हैं वो सभी मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग हैं, क्या इसने इंटेंशनली ऐसे मेरी प्रेफरेंस को लर्न किया है? और फिर वो पेशुशु को देखने लगता है। वहाँ पर जो पेशुशु है वो तो शिवजिचन को ऐसे ही देख रहा होता है, उसकी नज़र तो उसकी तरफ से एक बार भी नहीं हटती है। और फिर वो उसे विंक करता है। तभी वहाँ पर वो सभी लड़के हैं उनका नाश्ता हो जाता है और फिर वो उससे बोलते हैं कि क्यों ना हम आज रोज़ वैली चलें। और तभी वहाँ पर किंग किंग उससे बोलते हैं कि वो प्लेस तो सिर्फ कपल्स के लिए है, मैं वहाँ पर नहीं जाना चाहता। तभी दूसरा लड़का उसे बोलता है कि शुशु को लेके गुहान ब्रदर आप क्यों नहीं चले जाते। तभी गुहान को कंपनी से कॉल आता है कि आपको वहाँ पर जल्दी से जाना होगा। तभी गुहान को वहाँ पर बुलाया जाता है, तो इसी वजह से गुहान वहाँ पर और ज़्यादा नहीं रह पाता है। तभी वो वहाँ से चलने लगता है।
तभी किंग किंग अपने भाई से बोलता है कि ठीक है भाई, मैं यहाँ पर अच्छे से संभाल लूँगा सब कुछ, आप भी वहाँ पर अच्छे से जाइएगा। तभी किंग किंग वो शुशु से बोलता है कि शुशु तुम कहाँ पर चलना चाहते हो? और फिर वो उसे बोलता है कि क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें अकम्पनी करूँ? अगर ऐसा है तो हम कर सकते हैं ऐसा। तो वो पेशुशु से बोलता है कि सॉरी, मेरा जो पेट है वो ज़्यादा अच्छा फील नहीं कर पा रहा है, इसीलिए मैं घर पर रहकर आराम करना पसंद करूँगा, इसलिए मैं आज कहीं पे नहीं जा रहा हूँ। तभी वहाँ पर मिंगचन उससे बोलता है कि क्या तुम्हें पेट दर्द हो रहा है? कहीं ऐसा तो नहीं जो शुजीचिन ने खाना बनाया है वो क्लीन नहीं था, क्या तुम्हें हॉस्पिटल में जाने की ज़रूरत है? तो पेशुशु उससे बोलता है कि उससे रिलेटेड नहीं है, ये तो मेरी कोई ओल्ड प्रॉब्लम है और इसके अलावा जब मैं वो मेडिसिन ले लूँगा तो ये ठीक हो जाएगा, तो तुम मेरा चिंता मत करना और जाओ जल्दी से अपना फ़न करना। तभी वो लोग यहाँ से चलने लगते हैं। उन्होंने फिर से पेशुशु को याद दिलाते हैं कि ठीक है फिर हम जा रहे हैं। तभी किंग उससे बोलता है कि शुशु अगर तुम्हें फिर भी कुछ अच्छा ना लगे घर पर तो तुम मुझे बस कॉल कर देना, मैं वापस आ जाऊँगा तुम्हें लेने के लिए। तभी वो वहाँ से जाने लगते हैं। तभी पेशुशु उनमें से मतलब गुस्से से देखता है और सोचता है कि शुशु को सच में इन जैसे बास्टर्ड को सर्व करना पड़ा इतने लंबे टाइम तक, ये कैसे हो सकता है। तभी शुजिचिन उससे बोलता है कि मिस्टर पेशुशु, तुम्हारी जो एक्टिंग स्किल्स है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, तुम तुम किसी एक्टिंग में ट्राई क्यों नहीं करते हो? ये बहुत ही ज़्यादा बुरी बात है कि तुम कोई प्रोफेशनल एक्टर नहीं हो। तभी ये जो मतलब पेशुशु है ना वो उसे बोलता है कि ब्रदर शू, क्यों ना मैं तुम्हारी हेल्प कर दूँ? और फिर वो उसकी प्लेट्स को लेने लगता है। तभी जो शुजिचिन है उसे थोड़ा साइड में करता है। तभी पेशुशु उससे बोलता है कि शुजिचिन, और फिर वो उसे बोलता है कि तुम्हें इतना ज़्यादा वर्क हार्ड करने की ज़रूरत नहीं है, गोहान का जो एटीट्यूड है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है तुम्हारी तरफ, और मुझे नहीं लगता कि तुम्हें उसे अपनी इतनी परवाह दिखानी चाहिए। तो जो शुजिचिन है वहाँ पर आराम से बैठ जाता है और उससे बोलता है कि ये तुम्हारा बिज़नेस नहीं है। और फिर वो अपने मन में सोचता है कि मैं तो सिर्फ अपनी सैलरी के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, मुझे किसी और चीज़ की चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तभी फिर जो मतलब पेशुश है ना वो उससे बोलता है कि नहीं, जो शुजी के मैटर्स हैं वो मेरे भी मैटर्स हैं और तुम्हारे से जुड़ी हुई हर एक चीज़ मेरे लिए मैटर करती है। तभी पेशुशु उसे देखने लगता है और उससे बोलता है और इसके अलावा वो जो छोटे लड़के थे और स्पेशली मिंगचन, उसने तुम्हारी कितने बार इंसल्ट की है, क्या मैं उसे डील करूं? और उसके एक्सप्रेशन कम्प्लीटली चेंज हो जाते हैं। तो शिजिचन उससे बोलता है कि नहीं, ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ ये सारे जो हैं वो अननेसेसरी मैटर्स हैं। तभी वो सोचता है कि इसके जो एक्सप्रेशन है वो कितना ज़्यादा फास्ट चेंज हो जाते हैं, इतने तो किसी ओपरा के एक्टर के भी नहीं होते हैं। तभी वो उसे देखने लगता है और उससे बोलता है कि मुझे वो लोग पसंद नहीं हैं जो खुद से ही एक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तभी पेशुशु से बोलता है कि शोजिचन जो भी कहेगा शुशु वही करेगा।
आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तभी जो शोजिचन है वो अपने ऑर्डर चलाने लगता है और उससे बोलता है, ठीक है फिर जाओ, पहले वो बर्तन को धो दो। तो वो शोजिचन वैसे ही मतलब उसकी बात सुन के पेशिशु वैसे ही करना लगता है और फिर शोजिचन उससे बोलता है कि जाओ टेबल क्लीन करो। तो वैसे ही करके वो उससे सारे घर के काम करवाता है जो वो खुद किया करता था और जो पेशुशु है ना वो आराम से कर देता है क्योंकि उसे काफ़ी खुशी मिलती है शोजिचन के लिए कुछ भी करने की। तभी शोजिचन उसे देखता है और सोचता है कि ये जो सो कॉल्ड प्राउड और परफेक्ट मून लाइट था जिसे सभी लोग ऐसे देखते हैं, वो अभी देखो कैसा लग रहा है, वो ऐसा कैसे कर सकता है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं उसे कुछ भी करवा सकता हूँ जो भी मैं चाहता हूँ। ये थोड़ी सी स्ट्रेंज फीलिंग है। और फिर वो सोचने लगता है गुहान की बातों को, और गुहान ने उसे बोला था कि तुम ऐसे इस फेस के साथ ऐसे रोया मत करो, तुम बहुत ही ज़्यादा पैथेटिक लगते हो क्योंकि शूशू ऐसा कभी भी नहीं करता। ऐसे ही थोड़े से और लोग उसे बोलते हैं कि शूशू एक नोबल और परफेक्ट फ्लावर है, तुम कभी भी उसकी तरह नहीं बन सकते, तुम्हें कहीं जाके छुप जाना चाहिए। ऐसी बातों को याद करते हुए ना वो फिर वो सोचता है कि ये थोड़ी अलग फीलिंग है। और फिर वो पेशुशु को देखने लगता है और सोचता है कि ये जो मूनलाइट है जिसे सभी लोग प्राउड और नोबल मानते हैं वो मेरा डॉग बन चुका है। तभी शोजिचन उसे देखता है और पेशुशु ना उसके नज़दीक जाता है और उसकी लेग को पकड़ता है और उससे बोलता है कि शूशु आज मैंने तुम्हारे लिए हर एक चीज़ की है, क्या मैं एक रिवॉर्ड के लिए तुमसे पूछ सकता हूँ, क्या मेरे लिए कोई रिवॉर्ड नहीं है? तभी शोजिचन वहाँ पर काफ़ी हैप्पी होता है और फिर वो उसके जो सर होता है ना उसे पैट करता है, उससे बोलता है कि तुम आज काफ़ी ज़्यादा ओबीडिएंट रहे हो, तो मुझे बताओ तुम्हें क्या चाहिए, मैं तुम्हें कोई भी रिवॉर्ड दूंगा जो भी तुम चाहते हो। और फिर वो उसके नज़दीक आ जाता है उसके चेहरे के। तो इसके साथ यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो फिनिश हो जाता है।